हेलो दोस्तों, नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। चलिए आज हम आपको बताने वाले हैं कि सिंपल सा photo को hd photo में कैसे convert कर सकते हैं। उसके लिए एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ता है। सिंपली आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च करना है Remini, R E M I N I, Remini. इसको सर्च करने के बाद सिंपली एक रेमिनी इस तरह का इंटरफेस दिखेगा यहाँ पे, इस तरह का। इसी को डाउनलोड करना है। ये मेरा ऑलरेडी डाउनलोडेड है, इसलिए हम इसको सिंपली ओपन कर लेते हैं। अगर आप प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं कर सकते हैं या नहीं कर पाते हैं तो हम सीधा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मैं फटाफट करके दिखा देता हूँ। इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद सिंपली इसमें photo सेलेक्ट करना है। ये कुछ एड्स इसमें आया हुआ है, ये आपको कट कर देना है। देखिए यहाँ पे कट करने का चिन्ह है, ये कट कर देना है। कट करने के बाद सिंपली आपको photo में जाना है, ओपन गैलरी यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है, ओपन गैलरी में जाना है। उसके बाद आपको जाना है, फिर से ऑप्शन दे रहा है गैलरी, इसमें जाना है। गैलरी में जाने के बाद आपको परमिशन लगेगा। चलिए मैंने परमिशन दे दिया है। अब एक, एक simple photo सेलेक्ट करना है, जैसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ ये वाला photo. फिर से ऐड आ गया है, इसको कट कर देना है। चलिए ये photo को हम hd में convert करना चाहते हैं। सबसे पहले आपको इस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है, इन्हेंस वॉच ऑन एड्स। इसमें जैसे क्लिक करते हैं तो ये प्रोसेसिंग में चला जाता है और कुछ एड्स भी दिखाई देंगे आपको। और ये पूरा एड्स को आपको देखना है, स्किप नहीं करना है, कट भी नहीं करना, नहीं तो फिर नहीं होगा। चलिए ये पूरा ख़त्म हो चुका है। अब मैं इस एड्स को कट कर देता हूँ। कट करने के बाद ये एड्स आया हुआ कट कर दें। उसके बाद देखिए आप जो ये जो बटन है, ये बटन को स्क्रॉल बाएं तरफ करना है आपको। देखिए मेरा photo कैसे hd में convert हो रहा है, आप खुद देख सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन से बहुत अच्छे तरीके से आप simple photo को hd में convert कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर करें। उसके बाद सिंपली यहाँ पे एक चीज़ करना है, सेव करने के लिए इस वाले ऑप्शन में जाना है। इस वाले ऑप्शन में जाने के बाद जैसे सेव में क्लिक करते हैं तो एक एड्स दिखाई देता है। वो ऐड आपको कट नहीं करना है सेव करने के लिए, तो वो ऐड पूरा आपको देखना पड़ेगा। तो जैसे इसमें क्लिक करते हैं तो एक ऐड चलेगा यहाँ पे, देखिए सेव।
यहाँ पे देखिए सेव का ऑप्शन आ रहा है, वॉच एंड ऐड। ये ऐड आपको देखना ही पड़ता है, अगर ऐड नहीं देखेंगे तो फिर ये सेव नहीं होगा, इसलिए सेव करने के लिए ऐड देखना है, ठीक है। क्लिक कर देते हैं तो कुछ एड्स भी आएगा फिर। चलिए मैं इसको स्किप कर देता हूँ। चलिए लास्ट हो गया है, आप इसको कंप्लीट कर देते हैं। कट कर देना है यहाँ से। कट करने के बाद इसको भी कट कर देना है। आप देखिए मेरा फ़ोटो सिंपल फ़ोटो से कैसे एचडी में convert हो गया, आप खुद देख सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।